आप सबको जोहार और आज है तारीख 22 नवंबर 2024 शुक्रवार। तो चलिए आज की बड़ी और प्रमुख खबरों पर नजर डालते हैं और यहाँ पर शुरुआत करते हैं पहली खबर से जो कि निकल कर आ रही है गढ़वा से। गढ़वा जिले के दक्षिणी वन क्षेत्र के पांच प्रखंडों में हाथी और भालू के आतंक के बाद अब बाघ यानी कि टाइगर ने भी दस्तक दे दिया है। बड़गढ़ थाना क्षेत्र के बहराखांड में पिछले दिनों गाय का शिकार करने के बाद बाघ के भंडरिया क्षेत्र के जंगलों में होकर कोयल नदी पार कर पलामू टाइगर रिजर्व एरिया में पहुंच गया। हालांकि स्थानीय ग्रामीणों के अनुसार बीती रात बाघ को भंडरिया थाना क्षेत्र के कुरून के जंगल के पास देखा गया। इस तरीके से यहां पर हाथी और भालू के आतंक से परेशान रामकंडा, भंडरिया और बड़गढ़ क्षेत्र के जंगलों में बाघ के आने से यहां पर क्षेत्र में दहशत का माहौल बन गया है। तो जैसा कि आप सबको पता ही है कि 20 नवंबर को दूसरे चरण का जो मतदान है वो संपन्न हुआ। तो चलिए डिस्कस कर लेते हैं कि संथाल परगना में 18 सीटों पर किस तरीके से वोटिंग हुई है, कहां-कहां वोटिंग हुई है और कैसा यहाँ पर वोटिंग का परसेंटेज हमें देखने को मिला है। 20 नवंबर को दूसरे चरण के चुनाव में संथाल परगना की 18 विधानसभा सीटों पर शांतिपूर्ण चुनाव संपन्न हो गया। 18 सीटों पर 72.54 फीसदी मतदान हुआ। वहीं कुछ जगहों पर ईवीएम में खराबी आने से कुछ देर के लिए मतदान जो है वो बाधित रहा। इसके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करें देवघर विधानसभा की, तो देवघर विधानसभा में कुल एक सौ छिहत्तर बूथों में मतदान केंद्र शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुआ। कुछ इलाके में यहाँ पर वीवीपैट में आई खराबी की वजह से मतदान जो है वो बाधित हुआ है। खंडहरा बूथ संख्या बत्तीस में वीवीपैट खराब हो गई और जिस कारण से सुबह आठ से दस बजे तक मतदान जो है वो बाधित रहा। मोहनपुर से डुमरिया बूथ संख्या तीन सौ सतहत्तर में एक मतदाता और पुलिसकर्मी के बीच हाथापाई भी हो गई। बाद में पुलिस के हस्तक्षेप से यहाँ पर मामला जो है वो उसको शांत कराया गया। इसके अलावा अगर हम बात करें दुमका विधानसभा की, तो दुमका विधानसभा क्षेत्र में शहरी क्षेत्र में मतदाताओं की थोड़ी सुस्ती देखी गई, लेकिन देखा जाए तो ज़्यादातर जगहों पर ऐसी ही कंप्लेन यहाँ पर देखने सुनने को मिली ही है। लेकिन यहाँ पर ग्रामीण इलाकों में 2019 के विधानसभा चुनाव की तुलना में ज़्यादा मतदान हुए हैं। शहर के सिद्धू कानू हाई स्कूल दुमका के बूथ नंबर 28 में ईवीएम की सेटिंग और तकनीकी परेशानी की वजह से पहले यहाँ पर वोट में 25 मिनट की देरी हुई। इसके अलावा यहाँ पर अगली जो खबर है वो है मधुपुर विधानसभा से, जहाँ पर मधुपुर में शाम पाँच बजे तक 75.91 फीसदी मतदान हुआ। ईवीएम में खराबी के कारण बूथ 201 रेड कारपेट विद्यालय, इसके अलावा 118, इसके अलावा 210 में मतदान जो है वो विलंब से शुरू हुआ। वहीं मतदान केंद्र संख्या 111 उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय भलुआ पहाड़ी में पीठासीन पदाधिकारी को एक पार्टी विशेष के पक्ष में मतदान कराने के आरोप में उन्हें मतदान कार्य से 11 बजे हटा दिया गया और शाम तक मधुपुर थाने में बैठा कर रखा गया। कई जगह शाम पाँच बजे के बाद भी मतदान जो है वो होता रहा। इसके अलावा यहाँ पर अगली खबर निकल कर आ रही है जरमुंडी विधानसभा से, जहाँ पर जरमुंडी विधानसभा क्षेत्र के सभी 300 मतदान केंद्र पर मतदान जो है वो शांतिपूर्ण तरीके से संपन्न हुआ और सुबह सात बजे से निर्धारित समय से सभी मतदान केंद्रों पर वोटिंग जो है वो शुरू हुई। सुबह से ही यहाँ पर लोग मतदान केंद्रों पर पहुँचे और दोपहर एक बजे तक भीड़ भी बनी रही। सुबह से ही लोग मतदान केंद्रों पर पहुँचे और दोपहर एक बजे तक भीड़ बनी रही। एक लाख बयालीस हजार पाँच सौ इकहत्तर मतदाताओं के लिए एक सौ उनसठ मतदान केंद्र बनाया गया था। सीसीटीवी कैमरों से सभी बूथों पर गतिविधियों पर निगरानी जो है वो रखी गई थी। महिला वोटरों की संख्या अधिक देखी गई। इसके अलावा यहाँ पर अगली खबर निकल कर आ रही गोड्डा विधानसभा से। गोड्डा विधानसभा क्षेत्र में शाम पाँच बजे तक 69.67 परसेंट वोट डाले गए। यहाँ शहरी क्षेत्रों में सुबह सात बजे से ही मतदान केंद्रों पर मतदाताओं की काफी भीड़ रही, जो कि देखा जाए तो अच्छी बात है बाकी शहरी क्षेत्रों के मुकाबले। गोड्डा के मालने पत्थरगामा बालक मध्य विद्यालय में करीब एक घंटे तक ईवीएम की गड़बड़ी से मतदान जो है वो प्रभावित रहा। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है महागामा से, जहाँ पर महागामा विधानसभा के तीन प्रखंडों में महागामा, मेहरमा के साथ यहाँ पर ठाकुर गंगटी में कुल 66.33 प्रतिशत वोट दिन के तीन बजे तक डाले गए। जिले में अब तक तीन विधानसभा क्षेत्र में मतों का जो कम प्रतिशत है वो सबसे ज्यादा यहाँ पर महागामा में ही देखने को मिला है कि यहाँ पर सबसे कम परसेंटेज में वोटिंग देखने को मिली है। सभी बूथों पर शांतिपूर्ण तरीके से वोट डाले गए। सभी बूथों में दिन भर कड़ी सुरक्षा के बीच वोटरों ने मतदान किया। महागामा के किसी भी बूथ से यहाँ पर मतदान में गड़बड़ी की सूचना नहीं मिली। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है पौड़ियाहाट विधानसभा से, जहाँ पर पौड़ियाहाट विधानसभा क्षेत्र में मतदान का जो प्रतिशत है वो उनसठ दशमलव छह सात प्रतिशत रहा और पौड़ियाहाट प्रखंड के पूर्वी क्षेत्र में भी इस बार वोट के लिए सबसे ज्यादा वोटर घर से बाहर निकले। पौड़ियाहाट के बाजार स्थित मध्य विद्यालय में बने दो बूथों पर दिन भर मतदाताओं की भीड़ रही। वहीं दो बजे के बाद अचानक पौड़ियाहाट के पसई बूथ पर भाजपा बूथ एजेंट के साथ मारपीट करने का मामला आने के बाद जो है वो प्रशासन पहुंचा। अन्य बूथों पर शांतिपूर्ण तरीके से वोट डाले गए। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है पाकुड़ विधानसभा से, जहाँ पर पाकुड़ विधानसभा में सुबह से ही बूथों पर मतदाताओं की कतार लग गई थी। तीन बजे के बाद शहरी बूथों पर कतार जो है वो खत्म हो गई। वहीं ग्रामीण इलाकों में कतार लगी हुई थी। सुबह नौ बजे पंद्रह दशमलव दो एक फीसदी, ग्यारह बजे तैंतीस दशमलव चार दो फीसदी और एक बजे तक पचास दशमलव सात चार फीसदी और तीन बजे तक छियासठ दशमलव एक छह फीसदी जो है वो मतदान हुआ। और इस विधानसभा में मुख्य लड़ाई कांग्रेस, आजसू और समाजवादी पार्टी के बीच हुई थी और जिसने जीत हार के आकलन को रोमांचक बना दिया है। अगली खबर निकल कर आ रही है जामताड़ा से, जहाँ पर तीन सौ छियासठ बूथों में सुबह सात बजे से ही मतदान शुरू हो गया। मतदाता भी यहाँ पर सुबह सात बजे से बूथों पर पहुँचने लगे थे और यहाँ पर पचहत्तर दशमलव शून्य एक प्रतिशत मतदान हुआ है। शहरी क्षेत्र के बूथों में दोपहर बाद भी मतदाता अपने घर से निकलकर बूथ तक पहुँच रहे थे। वहीं मिहिजाम शहर के स्नेहपुर कुष्ठ कॉलोनी के लिए हांसी पहाड़ी में इस चुनाव में पहली बार मतदान केंद्र बनाया गया था। मुख्य लड़ाई यहाँ पर कांग्रेस और भाजपा के बीच थी। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है बरहेट से, जहाँ पर चुनाव आयोग से मिली जानकारी के अनुसार शाम पाँच बजे तक बरहेट विधानसभा में छियासठ दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत मतदान हुआ है और मतदान को लेकर लोगों में काफी उत्साह देखने को मिला। कई बूथों पर सुबह छह बजे से ही वोटिंग के लिए मतदाताओं की कतार देखने को मिली। पतना और बरहेट में एक बूथ को छोड़कर सभी यहां पर मतदान केंद्रों पर समय पर मतदान शुरू हुआ। बूथ संख्या अंठानबे पर एक बुजुर्ग महिला वोटर की मौत हो गई। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही राजमहल से, जहाँ पर इकहत्तर दशमलव शून्य नौ प्रतिशत धूप खिलते ही बूथों पर लगने लगी मतदाताओं की कतार, जहाँ पर सुबह सात बजे से ही मतदान शुरू हो गया। नौ बजे तक मतदान प्रतिशत ठीक ठाक रहा। नौ बजे के बाद धूप खिलते ही भारी संख्या में मतदाता अपने घरों से बाहर निकलने लगे थे। सुबह नौ बजे तक तेरह, सुबह ग्यारह बजे तक अट्ठाईस दशमलव सात पाँच और दोपहर एक बजे तक छियालीस दशमलव नौ शून्य प्रतिशत और दोपहर तीन बजे तक इकसठ प्रतिशत और शाम पाँच बजे तक इकहत्तर दशमलव शून्य नौ प्रतिशत मतदाताओं ने मतदान किया। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है बोरियो से, जहाँ पर बोरियो में 65.85 परसेंट वोटिंग हुई है और वो भी शांतिपूर्ण तरीके से। अपने मतदान केंद्रों में जो मतदाता हैं वो सुबह पाँच बजे से ही पहुँचने लगे थे और जैसे जैसे दिन साफ हुआ मतदाता घर से निकले और मतदान उन्होंने किया। मतदान को लेकर युवाओं और महिलाओं में काफी जोश देखने को मिला। इसके अलावा यहाँ पर अगली न्यूज निकल कर आ रही है लिट्टीपाड़ा से, जहाँ पर लिट्टीपाड़ा में 74.79 परसेंट शहरी से ज्यादा ग्रामीण इलाकों में वोटर टर्न आउट यहाँ पर देखा गया। लिट्टीपाड़ा विधानसभा में वोटिंग की रफ्तार सुबह से ही दोपहर तक काफी तेज रही और इस दौरान शहरी से ज्यादा ग्रामीण इलाकों में वोटर टर्नआउट देखा गया। लिट्टीपाड़ा विधानसभा में यहाँ पर सुबह नौ बजे से यहाँ पर सोलह दशमलव दो शून्य फीसदी, ग्यारह बजे तक thirty four point seven one बजे तक thirty four point seven one percent, एक बजे तक fifty three point nine two percent, पाँच बजे तक seventy four point seven nine percent यहाँ पर मतदान हुआ था। यहाँ झामुमो और भाजपा में आमने सामने की टक्कर है। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है महेशपुर से, जहाँ पर महेशपुर विधानसभा में सुबह नौ बजे तक सत्रह दशमलव पाँच दो प्रतिशत, ग्यारह बजे तक thirty eight point three five percent, एक बजे तक fifty eight point seven seven percent और पाँच बजे तक seventy nine point eight two percent मतदान हुआ।
और यहाँ जुम्मो और भाजपा में सीधी टक्कर है। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है शिकारापाड़ा विधानसभा से, जहाँ पर यहाँ 74.81 परसेंट जो है वो वोटिंग हुई है। शिकारापाड़ा विधानसभा क्षेत्र कभी उग्रवाद प्रभावित रहा था, जहाँ बड़ी नक्सली घटनाएँ चुनाव के दौरान हुआ करती थी, जो कि अब लगभग लगभग समाप्त हो चुकी हैं। और इस बार इस विधानसभा क्षेत्र में जमकर वोटिंग हुई है। झिकरा बूथ में पोलिंग पार्टी के पी थ्री पदाधिकारी को बदला गया। अगली खबर निकल कर आ रही है नाला विधानसभा से, जहाँ पर नाला में सुबह सात बजे से ही मतदाता बूथ पर पहुँचने लगे थे। मतदान शुरू होते ही यहाँ पर मतदाताओं की लंबी कतार लग गई, जो कि यहाँ पर शाम पाँच बजे तक रहा। नाला विधानसभा में सुबह नौ बजे तक पंद्रह दशमलव सात प्रतिशत मतदान हुआ, ग्यारह बजे तक छत्तीस दशमलव एक आठ प्रतिशत और यहाँ पर एक बजे तक पचपन दशमलव नौ छह प्रतिशत, पाँच बजे तक अस्सी दशमलव तीन शून्य प्रतिशत मतदान हुआ। क्या शहर क्या गाँव, सभी जगह वोटर जो है वो घर से निकले हैं और यहाँ मुख्य लड़ाई जुम्मो प्रत्याशी रविंद्र और भाजपा माधव चंद्र महतो के बीच था। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है जामा विधानसभा से, जहाँ पर जामा में 71.67 परसेंट मतदान जो है वो देखने को मिला। महिला और पुरुष दोनों ने यहाँ पर जमकर वोटिंग की। चार मतदान केंद्रों पर मॉक पोल के पूर्व ही ईवीएम में तकनीकी खराबी मिली, जिसके कारण दूसरी ईवीएम लगाने के बाद यहाँ मतदान जो है वो कुछ समय विलंब से प्रारंभ हुआ। चार में से यहाँ पर तीन बूथ जामा प्रखंड तथा एक बूथ रामगढ़ प्रखंड का था। रामगढ़ के यहाँ पर नौ खाता में ग्यारह, साढ़े ग्यारह के आसपास एक बार फिर से ईवीएम खराब हो गई और लगभग यहाँ पर डेढ़ घंटे तक ये चीज प्रभावित करती रही इलेक्शन को। इसके अलावा यहाँ पर अगली खबर निकल कर आ रही है सारठ विधानसभा से, जहाँ पर सारठ विधानसभा क्षेत्र में सुबह से ही वोटरों की लंबी कतार यहाँ पर देखने को मिली। रणधीर सिंह और चुन्ना सिंह के समर्थक लगातार बूथों पर जमे रहे। नौ जगहों पर मॉक पोल के साथ ही ईवीएम में खराबी आ गई और वहीं 11 मतदान केंद्रों पर विलंब से मतदान शुरू हुआ। सुबह नौ बजे तक सोलह दशमलव तीन तीन प्रतिशत वोटिंग हुई, ग्यारह बजे तक thirty six point eight six फीसदी और एक बजे तक चौवन दशमलव आठ शून्य परसेंट, तीन बजे तक सत्तर दशमलव एक नौ यहाँ पर फीसदी वोटिंग हो चुकी थी और शाम पाँच बजे तक सतहत्तर दशमलव नौ चार फीसदी यहाँ पर मतदान हुआ है। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है, जहाँ पर बीजेपी प्रतिनिधि मंडल ने बुधवार को चुनाव आयोग पहुंचकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई है। साथ ही मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि यहाँ पर पंकज मिश्रा के खिलाफ भी कार्रवाई करने की मांग की है। यहाँ पर बीजेपी नेता सुधीर श्रीवास्तव ने बताया है कि दूसरे चरण के चुनाव के दौरान दिन के लगभग 11 बजे मुख्यमंत्री ने बाबूलाल का पुराना वीडियो अपने एक्स हैंडल से पोस्ट किया, जबकि साइलेंस पीरियड चल रहा था। भाजपा ने मुख्यमंत्री के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, बोकारो के डीएसपी आलोक रंजन के खिलाफ भी शिकायत की है। अगली खबर निकल कर आ रही है हजारीबाग से, जहाँ पर झारखंड के हजारीबाग के बरकट्ठा में भीषण सड़क हादसा हो गया, जहाँ पर यहाँ एक बस पलटने से कुल छह लोगों की मौत हो गई और दर्जनों लोग घायल हो गए। जानकारी के मुताबिक यह बस कोलकाता से बिहार जा रही थी और इस दुर्घटना के बाद यहाँ पर बचाव और राहत कार्य जो है वो जारी रहा। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है धनबाद से, जहाँ पर झारखंड में बुधवार को दूसरे चरण के मतदान के साथ ही विधानसभा चुनाव संपन्न हो गया। और यहाँ पर धनबाद ज़िले के छह विधानसभा क्षेत्रों में एकमात्र टुंडी विधानसभा क्षेत्र था, जहाँ पहले विधानसभा चुनाव के दौरान चप्पे चप्पे पर सुरक्षा बलों की तैनाती होती थी, ताकि लोग निडर होकर मतदान कर सकें। और इस विधानसभा चुनाव से पहले टुंडी को नक्सल प्रभावित क्षेत्र से बाहर कर दिया गया था। और यहाँ पर बुधवार को जिला प्रशासन ने यहाँ शांतिपूर्ण तरीके से मतदान कराया। और यहाँ इस बार सिर्फ़ मतदान केंद्रों और चौक चौराहों पर सुरक्षा बलों की तैनाती की गई थी और इसके बाद भी लोगों ने जमकर मतदान किया। धनबाद जिला में सबसे अधिक 71.12 परसेंट यहाँ पर मतदान जो है वो टुंडी विधानसभा क्षेत्र में हुआ है और यह आंकड़ा पिछले तीन विधानसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा बेहतर देखा गया है। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है जमशेदपुर से, जो कि देखा जाए तो एक काफ़ी बड़ी बुरी खबर है, जहाँ पर क्लीन सिटी के रूप में कभी प्रसिद्ध रहे जमशेदपुर की शहर की जो हवा है अब दूषित होती जा रही है। हालत यह है कि जमशेदपुर शहर का बुधवार को यहाँ पर एयर क्वालिटी इंडेक्स लेवल 250 के पार चला गया, जबकि 100 के पार जाने को खतरनाक माना जाता है। पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक खराब हवा दोपहर करीब तीन बजकर दो मिनट पर पाया गया, जिस समय एक्यूआई लेवल 250 के पार पहुँच गया। वहीं 19 नवंबर को शाम पाँच बजे एक्यूआई लेवल 47 था, मगर यहाँ पर उसके बाद से एक्यूआई लेवल बढ़ता हुआ 250 के पार पहुँच गया। 20 नवंबर की दोपहर तीन बजे तक एक्यूआई लेवल 250 के पार चला गया। यह देर रात तक पूरी तरीके से ठीक नहीं हुआ। एक्यूआई लेवल को लेकर यहाँ पर बताया जा रहा है कि शहर में एक व्यक्ति अगर सांस ले रहा है तो उसके अंदर साढ़े तीन सिगरेट के हिसाब से रोजाना धुआँ अंदर जा रहा है, जो पूरी तरीके से खतरनाक है। इससे गंभीर बीमारियाँ होने का खतरा बढ़ गया है। सांस संबंधित बीमार लोगों की संख्या बढ़ती जा रही है। अगर ऐसी स्थिति रही तो जमशेदपुर में भी दिल्ली वाली हालत बनते देर नहीं लगेगी। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है पूर्वी सिंहभूम से, जहाँ पर पटमदा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के अंतर्गत आने वाला शुक्ला सबर गांव जो है वो डायरिया की चपेट में है। गांव के आधा दर्जन से ज्यादा लोग बीमार हैं। डायरिया फैलने की सूचना पर बुधवार को स्वास्थ्य विभाग की टीम पटमदा पहुंची और यहां पर ग्रामीणों की जांच की। टीम के सदस्यों ने जांच के दौरान पाया कि गांव में आधा दर्जन से अधिक लोग डायरिया से पीड़ित हैं और इसे देखते हुए पांच मरीजों को सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पटमदा में भर्ती कराया गया है। जिला महामारी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर असद ने बताया है कि इसके पहले 26 अक्टूबर को भी पटमदा के काशीडी गांव में डायरिया फैला था। उस समय वहां एक दर्जन से अधिक लोग डायरिया की चपेट में आ गए थे। तो जैसा कि हम सब जानते ही हैं कि जो प्रथम और दूसरे चरण का जो मतदान है वो पूरी तरीके से संपन्न हो चुका है। अब बस रिजल्ट का इंतजार है जो कि 23 नवंबर को जारी किया जाएगा, जहाँ पर कौन सी पार्टी जीती है और किसकी सरकार बनने वाली है वो तय हो ही जाएगा। तो इस पर यहाँ पर अलग अलग पार्टियों के जो प्रमुख नेता हैं, उन्होंने अपने कुछ ओपिनियन दिए हैं, कुछ बातें उन्होंने कही हैं। तो चलिए उन्होंने क्या कहा है यहाँ पर हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो झारखंड विधानसभा चुनाव का दूसरा और अंतिम चरण बुधवार को संपन्न हो गया। चुनाव पर अपनी प्रतिक्रिया देते हुए बीजेपी के विधानसभा चुनाव प्रभारी और केंद्रीय मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि झारखंड में हमसे बड़ा सर्वेयर कौन हो सकता है। तीन महीने से लगातार झारखंड में है, पांव पांव झारखंड नापा है, जनता की आंखों में परिवर्तन की झलक दिख रही है। मैं यहाँ पर पूर्ण विश्वास से कह रहा हूँ कि झारखंड की तस्वीर और यहाँ पर तकदीर बदलने के लिए जनता ने यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को वोट किया है और यहाँ पर शानदार बहुमत प्राप्त कर हम सरकार बनाने जा रहे हैं। अगली खबर यहाँ पर निकल कर आ रही है, जहाँ पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि जनता ने जम्मू और इंडिया गठबंधन को अपना आशीर्वाद दिया है। उन्होंने कहा है कि झारखंड की पावन धरती पर लोकतंत्र का यह महापर्व अद्भुत रहा। दोनों चरणों में राज्य की जनता ने अपनी आकांक्षाओं और आशाओं को मतदान के माध्यम से अभिव्यक्त किया है। और यहाँ पर मुख्यमंत्री सोरेन ने कहा है कि बुजुर्ग, युवा, श्रमिक, महिला और किसान सभी ने उत्साह और उमंग के साथ लोकतंत्र के इस महापर्व में अपना अभूतपूर्व आशीर्वाद जो है वो दिया है। इसके अलावा यहाँ पर अगली खबर, जहाँ पर हेमंत सोरेन ने कहा है कि सभी ने खासकर राज्य की आधी आबादी हमारी मैया ने बढ़ चढ़कर अपने हक, अधिकार, मान और सम्मान के लिए ऐतिहासिक रूप से गठबंधन को अपना असीम आशीर्वाद दिया। सीएम ने कहा है कि हम दृढ़ता से प्रण लेते हैं कि अमीर वीर शहीदों के बलिदान को साकार करेंगे, महान क्रांतिकारियों के सपनों को पूरा करेंगे, आंदोलनकारियों की आकांक्षाओं को मूर्त रूप देंगे और मिलकर नया और एकदम सोना झारखंड बनाएंगे। अगली खबर यहां पर निकल कर आ रही है, जहां पर बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि झारखंड में हेमंत सरकार जा रही है और बीजेपी पूर्ण बहुमत के साथ आ रही है। उन्होंने दावा किया है कि लोकसभा चुनाव की तर्ज पर विधानसभा चुनाव में एनडीए 51 सीटों पर जीत दर्ज करेगा और यहां पर मजबूत सरकार और विकसित झारखंड बनाने के लिए राज्य की जनता ने जमकर मतदान किया है। अगली खबर, झारखंड में सभी एजेंसियों का एग्जिट पोल सामने आ चुका है। सभी एग्जिट पोल में कांटे की टक्कर दिखाई जा रही है। अब तक कोई ये अंदाजा नहीं लगा सका है कि किसकी सरकार बनेगी। हालांकि एक एग्जिट पोल ऐसा है जिन्होंने यहाँ पर इंडिया गठबंधन को प्रचंड बहुमत की सरकार बनाते दिखाया है। वो exit poll Axis My India का है। उन्होंने इंडिया गठबंधन को 49 से 59 सीटें दी है, जबकि एनडीए को 17 से 27 सीटें दी है। अगर हम उनके यहाँ पर साल 2019 के अनुमान को देखें तो उन्होंने इंडिया को 38 से 50 सीटें जो है वो दी थी, जो कि सही साबित हुई थी। और उसी वजह से यहाँ पर एक्सिस माई इंडिया का जो यहाँ पर एग्जिट पोल है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और यहाँ पर इंडिया गठबंधन जो है वो साल 2019 के चुनाव में सैंतालीस सीटें लेकर आई थी, जबकि बीजेपी जो है वो 25 सीटें लाई थी और आजसू दो सीटों पर जीत दर्ज कर चुकी थी। और उस चुनाव में बीजेपी और आजसू अलग अलग चुनाव लड़ी थी। वहीं कांग्रेस, जम्मू और राजद ने एक साथ चुनाव लड़ा, इसका फायदा उन्हें भी मिला। जम्मू ने अपने इतिहास का सबसे अच्छा प्रदर्शन करते हुए तीस सीटें जीती थी। वो विधानसभा चुनाव में सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभरी थी। एक्सिस माई इंडिया के पोल की अगर हम बात करें तो वो हमेशा सही हो ये ज़रूरी नहीं है। हालांकि जितने भी एग्जिट पोल दिखाते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि सही ही निकले, ज़्यादातर तो गलत ही निकल जाते हैं। साल 2024 के आम चुनाव में झारखंड में इस एजेंसी ने बीजेपी को 8 से 10 सीटें दी थी, परिणाम भी उसके इर्द गिर्द ही रही। एनडीए गठबंधन में यहाँ पर 9 सीटें मिली हैं और इंडिया को 5 सीटें। बीजेपी यहाँ पर अपनी 3 सीट गंवा दी और ये तीनों सीटें एसटी के लिए आरक्षित थीं।